वेल सुनकर आपको हैरानी ज़रूर होगी, लेकिन पिछले तीन सालों से शो tarak mehta ka ooltah chashma से दूर होने वाली और विदाई लेकर अपने पारिवारिक ज़िंदगी में एक मां बनकर अपने बच्चे का ध्यान रखने वाली dayaben fame disha vakani को लेकर शो की दूसरी एक्ट्रेस यानी कि रोशन भाभी ने हाल ही में एक बड़ा खुलासा कर दिया है। टीवी के सबसे पॉपुलर कॉमेडी शो tarak mehta ka ooltah chashma को बारह साल पूरा हुआ। इसी के साथ रोशन सिंह सोढ़ी यानी कि गुरनिमरत सिंह ने इस शो को छोड़ा और अब इस शो की दूसरी लीड एक्ट्रेस ने ये बड़ा खुलासा disha vakani को लेकर किया है। आखिर क्यों वो इतने लंबे से समय से गायब है और अब तक लौट क्यों नहीं रही हैं? क्या वो पूरी तरह से शो से दूर रहना चाहती हैं? इसके बारे में कहा जा रहा है कि रोशन सोढ़ी का किरदार निभाने वाली जेनिफर मिस्त्री बंसेवाल ने दिशा को लेकर जो बात कही है वो वाकई में चौंकाने वाली है। उन्होंने कहा, मुझे दिशा की याद आती है बहुत ज़्यादा, फैंस भी उन्हें देखने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं। हालांकि अब वो जिस सिचुएशन में है, जिस हालात से वो गुजर रही हैं, वो अच्छी तरह से समझ सकती हैं कि किस तरह से अब वो पूरी तरह से अपने पारिवारिक ज़िंदगी में व्यस्त है, क्योंकि कुछ साल पहले वो भी उनकी जैसे सिचुएशन में थी, बेटी का पूरा ध्यान रखना चाहती थी और यकीन है कि वो जल्द वापस आएंगी। और ये खुशखबरी जेनिफर ने दी है कि हमें समझना होगा कि फ़िलहाल पारिवारिक रिश्ते भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। शादी करके अपना परिवार बनाना चाहती थी वो भी, और इसलिए इस वक्त उनके लिए पारिवारिक ज़िंदगी को ज़्यादा महत्व देना बेहतर है। दिशा को भी झटका देकर उन्होंने ये बड़ा राज खोल दिया है। NEXT nine news से तृप्ति की रिपोर्ट।